नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aur_Study पर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम कपड़े के मूल्य निकालना सीखेंगे और साथ ही साथ पैसों का हिसाब कैसे करते हैं, कपड़ों के मूल्यों का जो पैसों का हिसाब होता है कैसे करते हैं, आसान तरीका क्या है या इससे जुड़ी जो क्वेश्चंस होते हैं उसको कैसे सॉल्व करते हैं, इस वीडियो में हम सीखेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। और हमारा जो क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद बड़ी ही आसान तरीका से इसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, 16 मीटर यानी 16 मीटर कपड़े का मूल्य तेरह सौ चौवालीस रुपये है, तो 25 मीटर कपड़े का कीमत क्या होगी। दोस्तों क्वेश्चन को आप समझना होगा। क्वेश्चन देखिए, 16 मीटर कपड़ा है तो उसका प्राइस यानी इसका मूल्य है, उसका रेट है तेरह सौ चौवालीस रुपये। वहीं पर उसी दुकान में से अगर 25 मीटर कपड़ा लिया जाए तो उसकी प्राइस क्या होगी, यानी कीमत क्या होगी, मूल्य क्या होगी, ये हमको पता करना है। तो बड़ी ही आसानी से हम पता कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर हम लिखेंगे सॉल्यूशन। सॉल्यूशन में आपको करना क्या है, देखिए 16 मीटर कपड़े का मूल्य तेरह सौ चौवालीस रुपये। तो सबसे पहले दिया है 16 मीटर कपड़ा का मूल्य, तो हम लिखेंगे 16 मीटर जो कपड़ा का मूल्य है कितना दिया है, तेरह सौ चौवालीस रुपये। ये हमारा क्वेश्चन में दिया है। अब देखिए हमको निकालना क्या है, 25 मीटर कपड़े का मूल्य निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हमको क्या करना होगा, यहाँ से हमको एक मीटर जो कपड़ा है ना उसका मूल्य निकालना होगा। अगर एक मीटर यानी वन मीटर कपड़ा का मूल्य निकल जाता है ना, तो 25 मीटर, 20 मीटर, 30 मीटर यानी कितना हो मीटर कपड़े का मूल्य निकालना हो ना, तो वो हमारे लिए बहुत ही इजी हो जाएगा निकालना। तो यहाँ से हम एक मीटर का मूल्य कैसे निकालेंगे, तो देखिए बड़ी सिंपल है। जहाँ पर 16 मीटर वहाँ पर आपको डायरेक्ट कर देना है एक मीटर, क्योंकि हमको एक मीटर का मूल्य निकालना है। अब देखिए ये वाला जो नंबर है तेरह सौ चौवालीस, वहाँ जहाँ पर है तेरह सौ चौवालीस वहाँ पर तेरह सौ चौवालीस ही रहने देना है। अब देखिए हमने सोलह की जगह पर वन कर दिया है, तो ये जो सोलह है बराबर के लेफ्ट में है और मीटर के गुना में, यानी यहाँ पर कोई भी चीज़ नहीं है ना, तो समझिए गुना छिपा है। और यदि कोई भी संख्या बराबर के लेफ्ट में हो, गुना में हो, उसको बराबर के राइट में भेजेंगे तो जो भी नंबर है ना उसके भागा यानी उसके बट्टे में लग जाता है। तो यहाँ पर जो तेरह सौ चौवालीस है ना, इसके बट्टे में ये वाला सोलह आकर लग जाएगा। अब देखिए रुपए है तो रुपए यहाँ पर लिख लेंगे। और अब देखिए करना क्या है, हमको एक मीटर का प्राइस निकालना है, तो हमको क्या करना होगा, तेरह सौ चौवालीस में सोलह से डिवाइड करना होगा। तो चलिए कर देते हैं। सोलह का पहाड़ा कितना बार पढ़ेंगे कि एक सौ चौंतीस आ जाए या एक सौ चौंतीस से थोड़ा सा कम, एक सौ चौंतीस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो चलिए यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। सोलह से डिवाइड करेंगे एक सौ चौंतीस में, तो सोलह आठ के एक सौ होता है, सोलह नवा एक सौ चौवालीस होता है। तो सोलह नवा हम एक सौ चौवालीस नहीं लेंगे क्योंकि एक सौ चौवालीस जो है एक सौ चौंतीस से ज़्यादा हो जाएगा। तो एक सौ चौंतीस के बराबर आना चाहिए सोलह के पहाड़ा में, या एक सौ चौंतीस से थोड़ा सा कम। तो सोलह आठे के होता है एक सौ अट्ठाईस, यानी आठ हो जाएगा यहाँ पे। सोलह आठे के एक सौ अट्ठाईस को हम कट कर देंगे। अब देखिए सोलह आठे के एक सौ अट्ठाईस, और जब अट्ठाईस जो है ना वो एक सौ अट्ठाईस है तो एक सौ चौंतीस में से एक सौ अट्ठाईस माइनस करेंगे ना, यानी चौंतीस में से अट्ठाईस माइनस कर लीजिए तो आपका छः होगा, और छः जो है इस चार के पहले लग जाएगा ना तो ये चौंसठ हो जाएगा। और सोलह से डिवाइड करेंगे चौंसठ में तो सोलह चौका चौंसठ यानी चार बार में कटेगा। तो यहाँ पर हमारा एक मीटर कपड़ा का जो मूल्य है ना, कितना रुपये निकल गया, चौवालीस रुपये, यानी हमारा चौवालीस रुपये जो है एक मीटर कपड़ा का मूल्य निकल चुका है। लेकिन हमको निकालना क्या है, पच्चीस मीटर का निकालना है। तो सिंपल से कार्य करना है, बराबर के लेफ्ट साइड और बराबर के राइट साइड, जो भी नंबर्स हैं इन दोनों में आपको पच्चीस से गुना कर देना है। क्यों? क्योंकि हमको पच्चीस मीटर का मूल्य निकालना है। तो यहाँ पर तो वन है पहले से, तो हम इसमें वन में पच्चीस से गुना कर देंगे। मीटर है तो मीटर लिखेंगे। यहाँ पर क्या है, पहले से चौवालीस रुपये है तो चौवालीस लिखेंगे, सॉरी चौरासी है तो चौरासी लिखेंगे, और इसमें गुना कर देंगे पच्चीस से, और रुपए है तो रुपए कर देंगे। अब देखिए कितना हो जाएगा, तो जब इन दोनों का गुना करेंगे तो आपका पच्चीस मीटर हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए चौवालीस सॉरी चौरासी का गुना करना है पच्चीस में, तो देखिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, जब पच्चीस का गुना करेंगे चार में तो पच्चीस चौका होता है सौ, तो सौ पर एक, सौ पर दो जीरो होता है ना, तो एक जीरो यहाँ पर लिखेंगे और दस हमारा हासिल हो जाएगा, क्योंकि एक जीरो जीरो होता है ना सौ, तो सौ का जीरो लिखेंगे और दस हमारा हासिल। अब देखिए पच्चीस का गुना करेंगे आठ में तो पच्चीस आठ के होता है दो सौ, और दो सौ में दस जोड़ देंगे तो यहाँ पर आपका दो सौ दस हो जाएगा, समझ रहे हैं ना। यानी आपका इक्कीस सौ रुपये आपका जो है पच्चीस मीटर कपड़ा का मूल्य यहाँ पर हो जाएगा। तो देख सकते हैं इसी तरीका से आपको इस टाइप के जो भी क्वेश्चंस होंगे सॉल्व करना है। हमारा आंसर है दो हज़ार एक सौ रुपये। तो I hope कि जो भी मैंने तरीका बताया इसको यूज करके इस तरह के जितने भी क्वेश्चंस होंगे या आपके मन में डाउट्स होंगे सब क्लियर हो गए होंगे। तो इसी तरीका से आपको सॉल्व करना है। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि अगले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिले और आपकी रेगुलर तैयारी चलती रहे। तो चलिए मिलते हैं आपसे इसी तरीके का नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।